Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं स्वाति, आपकी इंग्लिश एजुकेटर, और यहाँ पे हम स्टार्ट करने वाले हैं Engaging English, जो कि class 6 की इंग्लिश लिटरेचर बुक है। इसका नाइनटीन्थ यूनिट, नाइनटीन्थ यूनिट एक है wonderful poem a visit from saint nicholas. Saint Nicholas कौन है? Santa Claus himself. अब सेंट निकोलस जो हैं वो एक के घर में जाते हैं और एक छोटा बच्चा होता है जो उस घर में रहता है, वो उनका विजिट जो है उसको देखता है किस तरीके से वो आए हैं, मिनिएचर से स्लेक पे, उस पे एट रेनडियर्स हैं जो उसे पुल कर रहे हैं, किस तरीके से जो सांता क्लॉज हैं वो आते हैं, वो कैसे दिख रहे हैं ऑल, ये इस पोम में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो इसके जो प्रीवियस वाला वीडियो है, जो Previous Video है उसमें मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे से समझा चुकी हूँ। अब हम क्या देखेंगे, फटाफट इसकी समरी देखेंगे, पोइटिक डिवाइसेस और स्ट्रक्चर देख लेते हैं, ठीक है। So let's start. Summary. On Christmas Eve, while his wife and children are sleeping, okay, so while his wife की जगह हम यहाँ पे कर देते हैं mom. While his mom and जो बाकी के बच्चे जो हैं they are sleeping, the poem's narrator is woken by a noise outside. जो इस पोम के जो नरेटर हैं, जो एक छोटा बच्चा है, वो बाहर किसी शोर से अचानक से उठ जाता है। Opening the window, he sees Saint Nicholas in a sleigh pulled by reindeer on the lawn outside the house. जैसे ही वो विंडो जाके ओपन करता है तब वो क्या देखता है, बाहर जो है कौन है, बाहर सेंट निकोलस हैं जो कि किस पे बैठे हुए हैं, एक स्ले पे बैठे हुए हैं और उसको कौन पुल कर रहा है, रेनडियर उसको पुल कर रहे हैं। और ये कहाँ पे है उनका स्ले, उनके घर के बाहर का जो लॉन है वहाँ पे है। He hears Saint Nicholas call each of the reindeer by name. अब वो देखता है कि जो सेंट निकोलस हैं, सांता क्लॉज जो हैं, वो हर रेनडियर को उसके नाम से बुला रहे हैं। The reindeer then fly to the roof of the house, taking the sleigh, its contents and Saint Nicholas with them. फिर रेनडियर को जैसे ही वो कहते हैं कि अब हमें ऊपर जाना है, सो जो रेनडियर होता है वो उस पूरे स्ले को जिसमें कि इतना सारा सामान रखा हुआ है, प्लस जो उनके ड्राइवर जो सेंट सांता क्लॉज हैं, उन सबको लेके वो चले जाते हैं घर की छत पे। Saint Nicholas enters the house through the chimney. अब जो सेंट निकोलस हैं वो हाउस में चिमनी के थ्रू एंटर करते हैं। The narrator sees him emerge from the fireplace and cannot help but laugh at the sight of the chubby little old man whose clothes are covered in ash and soot. जो हमारे जो नरेटर हैं, जो हमारा जो छोटा बच्चा है, वो उनको देखता है, वो चिमनी से, फायरप्लेस से बाहर आ रहे होते हैं और उनको देखते ही उसके चेहरे पे एक बहुत बड़ी स्माइल आ जाती है। क्यों? क्योंकि वो छोटू से मोटू से, इतनी बड़ी बियर्ड है उनकी, प्लस वो पूरे कपड़े जो हैं उसमें उनके ऐश लगा हुआ है, मतलब राख लगी हुई है, डर्ट लगी हुई है, तो उनको देख के उसके चेहरे पे हंसी आ जाती है। By the look that he gives him, अब जैसे ही सांता क्लॉज उसको देखते हैं तो जो लुक उनके चेहरे पे आता है, The narrator knows that Saint Nicholas does not mind being laughed at and he need not worry about having done so. अब जैसे ही वो उसको देखते हैं, जैसे वो सेंटा क्लॉज पे हंस देता है तो उसको डर लग जाता है, लेकिन सेंटा क्लॉज उसको ऐसे देखते हैं, ट्विस्ट करते हैं और उसके बाद विंक करते हैं, तो उसको ये समझ आ जाता है कि सांता क्लॉज ने बुरा नहीं माना और उन पे अगर हंसने से उनको बुरा नहीं लग रहा है, क्योंकि उसको पहले डर लग रहा था कि उसने ये क्या कर दिया। The two men do not speak to each other, but the narrator watches as Saint Nicholas puts presents in the stockings which are hanging by the fireplace. ये जो दोनों लोग हैं ये आपस में बात नहीं करते, लेकिन नरेटर जो है वो सेंटा क्लॉज को देख रहा है, जैसे वो अपने जो उनका जो बैग है, जो उनका सैक है, उसमें से वो आइटम्स निकालते हैं, टॉयज निकालते हैं और स्टॉकिंग्स में रख देते हैं। After Saint Nicholas has finished his task, he places one finger to the side of his nose and nods his head, which causes him to leave the house by magically rising up the chimney again. अब जैसे ही सेंट निकोलस अपना पूरा काम कर लेते हैं तो वापस वो अपनी जो फिंगर है उसको नाक के साइड में रखते हैं और एक नॉट करते हैं और तुरंत चिमनी से वो वापस मैजिकली बाहर निकल जाते हैं। The narrator watches as Saint Nicholas drives away from the house, hearing him shout, Happy Christmas to all and to all a good night. फिर नरेटर जो है वापस जाके देखते हैं तो वो लोग जो हैं अब अपने स्ले में बैठ के चले जा रहे हैं और वो सेंट निकोलस ने क्या कहा जाते जाते, Happy Christmas to all and to all a good night. Before he disappears into the distance. बोलते बोलते चले जाते हैं, फिर वो दिखना बंद हो जाते हैं क्योंकि वो बहुत दूर निकल जाते हैं। तो ये रही थी, ये थी हमारी समरी किसकी, poem a visit by Saint Nicholas. अब हम आते a visit from Saint Nicholas. अब हम आते हैं पोएटिक डिवाइसेस में। अब इस चैप्टर में, इस पोएम में कौन-कौन सी फिगर ऑफ स्पीच यूज हुई है, पोएटिक डिवाइसेस यूज हुई है, वो देख लेते हैं। सबसे पहले यूज हुआ है अलिट्रेशन। अब अलिट्रेशन क्या होता है? Alliteration is the repetition of consonant sounds in the same line, such as the sound of W in when what to my wondering eyes did appear. Alliteration मतलब क्या होता है? जब एक ही लाइन में सेम कॉन्सोनेंट साउंड बार-बार रिपीट हो रहा है। जैसे कि आप देखोगे व्हेन, व, what, वंडरिंग, तो ये जो लाइन है when what to my wondering eyes did appear, यहाँ पे W का साउंड रिपीट हो रहा है। Again on comet, on Cupid, on Donner and Blitzen, तो यहाँ पे कॉमेट और क्यूपिड में क का साउंड रिपीट हो रहा है। ऑल्सो यहाँ ओ का भी साउंड रिपीट हो रहा है। ऑन, ऑन, ऑन जो है इसको रिपीटेशन कहते हैं, तो ये भी रिपीट हो रहा है, तो इसको हम क्या कहेंगे? अलिट्रेशन। ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारी पोम में। अब नेक्स्ट है सिमिली। सिमिली क्या होती है? ये एक फिगर ऑफ स्पीच होती है जहाँ पे आप दो चीज़ों को कंपेयर करते हो, एक ऑब्जेक्ट को किसी दूसरी चीज़ के साथ कंपेयर करते हो to make the meanings more vivid to the readers. इससे क्या होता है, जब दोनों चीज़ों को कंपेयर करते हो, कंपैरिजन के लिए आप दो वर्ड्स यूज़ करते हो, या तो एज यूज़ करते हो या तो लाइक करते हो। उससे क्या होता है, हमारे दिमाग में जो रीडर्स हैं उनके दिमाग में ना एक छवि आ जाती है कि अच्छा सॉफ्ट है, जैसे मैंने कहा वो ना फेदर की तरह सॉफ्ट था, तो आप समझ सकते हो कितना सॉफ्ट होगा। Okay, Clement had used similes in the poem such as, he had a broad face and a little round belly that shook when he laughed like a bowl full of jelly. अब यहाँ पे उन्होंने क्या बोला, उसकी बेली कैसे शेक होती है, एक जेली की तरह। तो उसने कंपेयर किया है जेली से और वर्ड क्या यूज़ किया है, लाइक। नेक्स्ट है, he compares the belly of Saint Nicholas with a bowl of jelly. Other examples are, away to the window I flew like a flash. मतलब मैं दौड़ के कैसे गया, उन्होंने अपनी स्पीड को लाइटनिंग से कंपेयर किया हुआ है, मतलब एक बिजली से कंपेयर किया है। यहाँ पे भी उन्होंने लाइक वर्ड का यूज किया है। And the smoke it's encircled his head like a wreath. यहाँ पे अब वो बोल रहे हैं तो जो वो पाइप था, जो वो स्मोक कर रहे थे, उससे जो स्मोक निकल रहा था वो उनके सर पे कैसे एनसर्कल हो गया था, लाइक अ रेथ। तो यहाँ पे भी उन्होंने क्या यूज किया है, like. And he looked like a peddler just opening his peg. अब यहाँ पे उनको जो है लाइक वर्ड यूज करके एक पेडलर से, एक हॉकर से कंपेयर किया गया है जो बस अपना सामान खोल रहा है। Next is metaphor. Metaphor क्या होता है? Metaphor means when a word or a phrase used to describe an object or an action which is not entirely true but can help the readers to compare and have a vivid idea of an object, action or a person. Basically जैसे सिमिली होता है वैसे ही मेटाफोर जो होता है वो कंपैरिजन के लिए यूज होता है। दो बिल्कुल अलग-अलग चीजें हैं, कुछ कंपैरिजन नहीं है उसमें, कुछ कॉमन नहीं है उसमें, लेकिन जब आप एज और लाइक के बिना उसको कंपेयर करते हो रीडर के दिमाग में एक इमेज डालने के लिए, उसको हम मेटाफोर कहते हैं। जैसे अगर मैंने कहा my mother is a queen, तो तुम्हारी mother is not actually a queen but you believe that she is the queen. और you can say that you know my mother is a tigress. अब यहाँ पे तुम्हारी मम्मा शेरनी है? नहीं है, लेकिन तुम ये बताना चाहते हो वो इतनी ब्रेव है, इतनी स्ट्रांग है that you are comparing her with a tigress without using the word as in like. अब यहाँ जो एग्जाम्पल्स हैं, at the end of the poem Nicholas is compare to an old elf. यहाँ पे निकोलस को जो किससे कंपेयर कर रहे हो, एक ओल्ड एल्फ से। He was chubby and plump, a right jolly old self. अब यहाँ पे लाइक नहीं यूज किया है आपने, सीधा बोला है लाइक, मतलब he was an old elf, तो कंपेयर तो कर रहे हो without using the word as और लाइक, तो ये हो गया मेटाफोर।
अब है एसोनेंस। एसोनेंस क्या होता है? It is the repetition of vowel sounds in the same line. एक ही लाइन में, जैसे अभी हमने अलिट्रेशन पढ़ा था उसमें ना उस शब्द से, उस लेटर, उस साउंड से वो वर्ड स्टार्ट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या है कि अगर एक ही लाइन में वॉवेल साउंड रिपीट हो रहा है उसे हम एसोनेंस कहते हैं। जैसे कि on comet, on cupid, on donner, comet, donner, on, on, यहाँ ओ का साउंड रिपीट हो रहा है इसीलिए। With a little old driver so lively and quick, with, quick, lively, driver, यहाँ सब में आई का साउंड रिपीट हो रहा है, तो ये हो गए हमारे एसोनेंस का एग्जाम्पल। अब हम आते हैं पर्सोनिफिकेशन पे। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? ये एक ऐसी फिगर ऑफ स्पीच है जहाँ पे आप ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक देते हो इन ह्यूमन चीज़ों को, मतलब नॉन लिविंग को लिविंग कैरेक्टरिस्टिक देते हो। The poet has used personification in the sixth line, जहाँ उन्होंने बोला है while visions of sugar plums danced in their heads. क्या शुगर प्लम डांस कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ये मो-, ये जो बोर्ड है वो डांस कर सकता है? नहीं कर सकता। लेकिन अगर मैं मतलब ओह द बोर्ड इज डांसिंग, तो इसका मतलब मैं पर्सोनिफिकेशन यूज कर रही हूँ। And last one is imagery. Imagery का मतलब क्या होता है? जब आप ऐसी चीज़ें यूज़ करते हो ताकि आप चीज़ों को विजुअलाइज कर सको, उसको महसूस कर सको आपके फाइव सेंसेस से। So imagery is the use of words and descriptions to let the readers feel and see things through five senses. अब क्लेमेंट जो है उसने यहाँ पे क्या किया, जैसे यहाँ पे देखो the children were nestled all snug in their beds. अब आप इमेजिन कर सकते हो एक बेड है जिसमें सारे बच्चे जो है आपस में एकदम घुस के स्नग बहुत कंफर्टेबली सो रहे हैं। The stump of a pipe he held tight in his teeth. जैसे मैंने बोला एक स्टम्प ऑफ अ पाइप था जो उन्होंने अपने दांत में दबा के रखा था, तो अब आप इमेजिन कर सकते हो। And the smoke it encircled his head like a wreath. अब आप यहाँ पे भी इमेजिन कर सकते हो कि जो उन्हें पाइप है उस पाइप से धुआँ निकल रहा है, वो धुएँ ने ना उनके सर पे एक पूरा सा एक गोल सा कुछ बना दिया है लाइक अ रेथ। तो ये सारी चीज़ें होती है इमेजरी के लिए। और कॉन्सोनेंस क्या होता है, जैसे अभी हमने एसोनेंस देखा था कि एक ही लाइन में अगर वॉवेल साउंड रिपीट हो रहा है तो उसे एसोनेंस कहते हैं, अगर कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो रहा है तो उसको हम कॉन्सोनेंस कहते हैं। जैसे यहाँ पे देखो, now dash away dash away dash away all, dash away dash away, तो यहाँ पे ए ए का साउंड रिपीट हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, और, और यहाँ पे जो है सॉरी ए ए का नहीं, श का साउंड रिपीट हो रहा है, क्योंकि ए ए तो आपका एसोनेंस हो जाएगा, तो डैश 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 श का साउंड रिपीट हो रहा है, इसीलिए क्या हो गया consonance. That shook when he laughed like a bowl full of jelly, bowl full jelly, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, लाफ बोल फुल जेली, यहाँ ल का साउंड रिपीट हो रहा है, तो ये क्या हो गया आपका कॉन्सोनेंस।
अब हम आते हैं स्ट्रक्चर पे। तो ये जो पूरी पोम है इसमें टोटल 28 राइमिंग कपलेट्स हैं। राइमिंग कपलेट्स मतलब क्या होता है? दो लाइन। कपलेट मतलब दो लाइन। अब आप देखोगे तो पोम में हर दो लाइन आपस में राइम कर रही है, मतलब वो कैसा है, A A B B C C D D, ऐसा उसका राइमिंग पैटर्न है। तो यहाँ पे टोटल 28 राइमिंग कपलेट्स हैं पोम में और इसकी जो राइमिंग स्कीम है वो है A A B B C C. Clear? Clement Clarke Moore, Clement Clarke Moore जो कि एक अमेरिकन प्रोफेसर थे who taught Greek and Oriental literature. तो ये एक अमेरिकन प्रोफेसर थे, उन्होंने ग्रीक और ओरिएंटल, ओरिएंटल लिटरेचर पढ़ाया था। अब लिटरेचर के बहुत सारे फॉर्म होते हैं, राइट? मतलब अलग-अलग जगह का लिटरेचर अलग होता है। Now he wrote the poem A Visit from Saint Nicholas in 1822 for his children. So ये जो पोम थी a visit from saint nicholas जो अभी हम पढ़ने जा रहे हैं, ये उन्होंने 1822 में लिखी थी अपने बच्चों के लिए। अब आते हैं पोम स्टार्ट करने से पहले छोटी सी बात कही गई है। Do you celebrate Christmas? अब I know जैसे क्रिसमस जो होता है majorly it is you know a Christian festival, या इसको बहुत ज़्यादा मतलब अच्छे से जो है फॉरेन कंट्रीज़ में मनाया जाता है, लेकिन आज अगर आप देखोगे तो हर कोई क्रिसमस सेलिब्रेट करता है। क्रिसमस इज़ लाइक, क्रिसमस का मतलब होता है बहुत सारा फन, बहुत सारी मस्ती, a lot of bakery, yummy yummy things like cakes and pastries and what not. What do you do? आप क्या करते हो क्रिसमस में? No matter where you are in the world, Christmas is a day filled with joy and good cheer. आप पूरी जगह में, you know, क्रिसमस एक ऐसा दिन है, आप पूरे वर्ल्ड में कहीं पे भी रहो, वो एक ऐसा दिन है जो आपको खुशी से और उल्लास से भर देता है। Read this poem about a child who sees Santa Claus on Christmas Eve. अब ये जो हम पोम पढ़ रहे हैं इसमें एक छोटा बच्चा है जो सांता क्लॉज को क्रिसमस ईव के दिन अपने घर में देखता है। मतलब सांता क्लॉज, क्लॉज एक्चुअली आए हैं और वो उसको, उनको देखता है। अगर आपके साथ ऐसा हो तो मज़ा आएगा ना। तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी poem. Twas the night before Christmas, when all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. अब ये जो twas है, it का, इसका मतलब होता है it was, वो थी the night before Christmas, Christmas से एक रात पहले की बात, मतलब twenty fourth night. When all through the house, जब पूरे घर में not a creature was stirring, कोई भी घूम नहीं रहा था, कोई हिल नहीं रहा था, सब अपने अपनी जगह पे थे। Not even a mouse, एक चूहा भी नहीं था। The stockings were hung by the chimney with care. अब आपने देखा होगा कि जब भी क्रिसमस होता है तो फायर प्लेस जो होती है, जो चिमनी होती है घर में, यूजुअली जो फॉरेन कंट्रीज होते हैं उसमें अंदर एक चिमनी होती है, एक फायर प्लेस होती है, बिकॉज वहाँ ठंड बहुत ज़्यादा होती है। तो इस फायर प्लेस के ऊपर वो लोग स्टॉकिंग्स को हैंग करते हैं। स्टॉकिंग्स क्या होती है, जो सॉक्स होते हैं ना, सॉक्स के शेप में उसको हैंग करते हैं।
और उसको क्या उम्मीद करते हैं? बेसिकली ऐसा कहा जाता है कि वो स्टॉकिंग्स रखने से सांता क्लॉस आते हैं, उन स्टॉकिंग्स में आपके लिए गिफ्ट्स डाल देते हैं और चले जाते हैं। So the stockings were hung by the chimney with care, बहुत केयरफुली चिमनी के पास में स्टॉकिंग्स टांग दी गई थी। In hopes that Saint Nicholas soon would be there, किस उम्मीद में कि सेंट निकोलस जो कि है सांता क्लॉस वो बहुत जल्दी वहाँ आ जाएंगे। The children were nestled all snug in their beds. जो जितने भी बच्चे थे they were nestled. Nestled का मतलब क्या होता है? बहुत ही कंफर्टेबली एक जगह बैठना या लेटना। All snug in their beds मतलब सब अपने बेड में बहुत कोजीली बैठे हुए थे। कोजी मतलब बहुत comfortably. While visions of sugar plums danced in their heads, while visions of sugar plums मतलब वो लोग सब सो रहे थे लेकिन उनके दिमाग में बहुत ब्यूटीफुल ड्रीम्स आ रहे थे जहाँ पे शुगर प्लम्स थे और शुगर प्लम्स उनके ड्रीम्स में डांस कर रहे थे। And Mama in her kerchief and I in my cap had just settled our brains for a long winter's nap. अब वो यहाँ ये कह रहे हैं कि मम्मा ने जो एक कर्चीफ मतलब क्या होता है, आंखों पे कवर करने के लिए, हेड को कवर करने के लिए उन्होंने एक कपड़ा डाल दिया था और she was lying down मतलब वो सो गई थी। And I in my cap, अब यहाँ जो कैप है उसका मतलब क्या होता है, cap is a form of hat जो उसने अपने फेस पे रखी हुई थी। Had just settled our brains for a long winter's nap, तो हमने अभी अभी हम बस लेटे थे। एंड सेटल्ड आवर ब्रेन्स का मतलब यहाँ पे है कि हमने अपने आप को रिलैक्स किया रात की एक बहुत प्यारी सी नींद के लिए। When out on the lawn there arose such a clatter, जब अचानक से बाहर, आउट इन द लॉन मतलब बाहर जो है एक बहुत क्लैटर हुआ, मतलब एक जैसे कि ना आवाज़ें होने लग गई, ऐसी आवाज़ें आने लग गई जैसे कि कोई आया है या कुछ कुछ कर रहा है। I sprang from my bed to see what was the matter. I sprang from my bed मतलब मैं अपने बेड से उछल के खड़ा हो गया ये देखने के लिए कि what was the matter, मतलब बात क्या है, परेशानी क्या है, बाहर ऐसी रात में आवाज़ें क्यों आ रही है। Away to the windows I flew like a flash. अब मैं अपने बेड से एकदम से उठा और एक फ्लैश की तरह मतलब दौड़ते हुए कहाँ गया, विंडो के पास। Away to the windows, away to the windows, वो विंडोज के पास गए। I flew like a flash, I flew like a flash मतलब मैं एकदम लाइटनिंग, एक फ्लैश ऑफ लाइट होता है फटाक से आ जाता है, वैसे ही लाइटनिंग स्पीड के साथ मैं विंडो पे गया ये देखने के लिए कि हो क्या रहा है। Tore open the shutters and threw up the sash. मैंने टोर ओपन द शटर्स मतलब जो विंडो जो है उसका शटर बंद था उसको मैंने तुरंत खोला। And threw up the sash, sash मतलब कर्टन, कर्टन को थ्रू अप मतलब एकदम से कर्टन मैंने ओपन कर दिया।
The moon on the breast of the new fallen snow gave a lustre of midday to objects below. अब यहाँ वो बता रहे हैं, इमेजरी यूज़ की उन्होंने, so that we can imagine कि किस तरीके का नज़ारा होगा। The moon on the breast of the new fallen snow. अब यहाँ पे हम क्रिसमस की बात कर रहे हैं, एक फॉरेन कंट्री की बात कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हो रहा है। तो जो न्यू फॉलन स्नो है, अब क्या होता है, स्नो अगर बहुत पुराना होता है तो गंदा हो जाता है ऑब्वियसली, क्योंकि उसमें धूल पड़ती है तो गंदा हो जाता है। लेकिन जो एकदम न्यू फॉलन स्नो है वो एकदम वाइट रहता है एंड it is एकदम फ्रेश ब्यूटीफुल। तो जो न्यू फॉलन स्नो के ऊपर जो मूनलाइट आ रही थी उससे नीचे की सारे सामान ऐसा लग रहा था जैसे दिन का नज़ारा हो। The moon on the breast of the new fallen snow. Now breast of the new fallen snow मतलब न्यू फॉलन स्नो के ऐसा लग रहा था कि न्यू फॉलन स्नो इस तरीके से लेटी हुई है और उसके जो है अपर बॉडी पार्ट पे पूरी स्नो गिरी हुई है। Gave a lustre of mid day. Mid day मतलब धूप में, जैसे जब धूप पड़ती है तो कैसे चीज़ें चमकती हैं। लस्चर का मतलब होता है शाइन। तो जब दिन का वक्त होता है, सूरज की जब रोशनी पड़ती है तो कैसे चीज़ें चमकती हैं, तो वैसे ही रात में वो जो चांद की रोशनी आ रही थी उससे जो वहाँ पूरा स्नो था उसको वो बहुत ज़्यादा शाइन कर रहा था टू द ऑब्जेक्ट्स बिलो। किस चीज़ पे? नीचे जो भी ऑब्जेक्ट्स थी सब शाइन कर रही थी। When what to the wondering eyes did appear, but a miniature sleigh and eight tiny reindeer. When what to say wondering eyes did appear, और अचानक से क्या हुआ वहां पे वंडरिंग आइज मतलब इधर उधर देखती हुई आंखें अपीयर हुई। But a miniature sleigh and eight tiny reindeer. तो यहाँ पे उसके सामने वो जो आंखों से ढूंढ रहा था कि ये क्लैटर की आवाज़ कहाँ से हुई, तो उसके सामने क्या आया, तब उसने देखा एक मिनिएचर स्ले था। मिनिएचर मतलब बहुत छोटा सा, बहुत छोटा सा। सो मिनिएचर का मतलब होता है स्मॉल। सो एक छोटा सा स्ले था। स्ले मतलब क्या होता है? स्ले का मतलब होता है जिसपे सांता क्लॉज आते हैं ना, जो यूजुअली स्नो पे जो गाड़ी चलती है उसको स्ले कहते हैं। उसमें जो है नीचे आपके पास, आप अगर उसको देखोगे तो इस तरीके से स्नो पे एक दो तरीके के होते हैं एंड इस पे जो है सांता क्लॉज पूरा बैठ के आते हैं, तो इसको जो है स्ले कहते हैं। ओके, अब उन्होंने बोला एक मिनिएचर स्ले था एंड एट टाइनी रेंडियर, और उस स्ले को कौन खींच रहा था? टाइनी रेंडियर्स खींच रहे थे। जो डियर जैसे दिखते हैं उनको हम रेंडियर कहते हैं। तो एट टाइनी रेंडियर्स उसको पुल कर रहे थे। With a little old driver so lively and quick. और उसको कौन ड्राइव कर रहा था? एक लिटिल ओल्ड ड्राइवर जो बहुत क्विक था, फटाफट फटाफट काम कर रहा था। I knew in a moment he must be Saint Nick. और मुझे एक बार में समझ में आ गया कि स्ले से कोई आया है, रेंडियर्स के साथ आया है, एक ओल्ड मैन है, ये तो सेंट निक हो सकते हैं, मतलब Santa Claus.
More rapid than eagles, his coursers they came, and he whistled and shouted and called them by name. तो मोर रैपिड देन ईगल्स मतलब ईगल जितनी रैपिडली आती है, जितनी फास्ट आती है, उससे भी fast you know his coursers they came. Coursers का मतलब क्या होता है? The reindeers pulling the sleigh. जितने भी रेनडियर्स थे वो लोग जो थे वो फटाक से आ गए और उन्होंने विसल किया, मतलब सीटी बजाई और शाउट किया और सारे रेनडियर को उनके नाम से पुकारा। Now Dasher, now Dancer, now Prancer and Vixen, oh Comet, on Cupid, on Donder and Blitzen, to the top of the porch, to the top of the wall, now dash away, dash away, dash away all. तो उनके जो रेंडियर्स थे उन्होंने उनको क्या बोला, चलो अब डैशर, चलो अब डांसर, चलो प्रांसर, चलो विक्सन, ये सब उनके रेंडियर्स के नाम हैं। ऑन कॉमेट मतलब चलो चलो Comet, O Cupid, Donder and Blitzen, to the top of the porch. हमें कहाँ जाना है, क्योंकि जो सांता क्लॉज है वो घर के अंदर कैसे एंटर करते हैं, मेन डोर से तो करते नहीं, वो चिमनी से करते हैं। तो उन्होंने बोला हमें पोर्च के ऊपर जाना है, to the top of the wall, हमें वॉल के ऊपर जाना है। Now dash away, dash away, dash away all, चलो चलो जल्दी करो जल्दी करो, सब लोग चलो। As leaves that before the wild hurricane fly, when they meet with an obstacle mount to the sky. जैसे पत्तियां होती हैं, अगर बहुत ज़्यादा तूफान चल रहा है तो पत्तियां कैसे उड़ जाती है, सर से ऊपर चली जाती हैं। सो, जैसे लीव्स जो होती हैं एक वाइल्ड हरिकेन मतलब बहुत बड़ा जो तूफान होता है उसमें फ्लाई करती हैं। When they meet with an obstacle mount to the sky, और जैसे you know वो ऊपर एकदम माउंट करते हुए ऊपर चले जाते हैं, मतलब लीव्स जो है फ्लाई करते हुए ऊपर चली जाती हैं, वैसे ही ये जो इनका छोटा सा स्ले था ये ऊपर चला गया। So up to the house top the coursers they flew. उसी तरीके से हाउस के ऊपर, जैसे ये अगर मान लो ये उनका घर है, सो, इसके ऊपर अगर ये चिमनी है तो यहाँ से वो रेनडियर सब लोग अंदर आ गए, तो वो सबसे ऊपर गए। So up to the house top the coursers they flew, जितने भी रेनडियर्स थे वो उड़ के गए वहाँ पे। With a sleigh full of toys and Saint Nicholas too. और उस स्ले में कौन था, रेनडियर किसको खींच रहे थे, किसको पुल कर रहे थे, एक स्ले को। और उस स्ले में कौन कौन थे, उस स्ले में बहुत सारे टॉयज थे और उसमें सेंट निकोलस भी थे, सांता क्लॉज भी थे। And then in a twinkling I heard on the roof the prancing and pawing of each little hoof. तो उसके बाद एक ट्विंकलिंग में, मतलब एकदम तुरंत ही, मतलब एकदम पल भर में, आंख झपकते ही, पलक झपकते ही, I heard on the roof, मुझे छत पे किस चीज़ की आवाज़ आई, the prancing and pawing. Prancing का मतलब क्या होता है, walking with high lively steps. जो अब यहाँ जितने भी रेनडियर हैं उनके जो है चलने की आवाज़ आ रही है। ये जो वर्ड है हूफ, इसका मतलब क्या होता है, उनके चलने की आवाज़ है, जो उनके जो पैर होते हैं ना, फीट होते हैं, उसकी आवाज़ है। तो उनके प्रांसिंग और पॉइंट की आवाज़ आ रही थी।
As I drew in my head and was turning around, तो जैसे ही मैं अपने दिमाग में सोच रहा था कि वो घोड़े कैसे, मतलब जो रेनडियर हैं वो किस तरीके से चल रहे होंगे, एंड वॉज टर्निंग अराउंड, और जैसे ही मैं पलट रहा था, down the chimney Saint Nicholas came with a bound. कौन आ गया चिमनी के बाहर? Saint Nicholas himself with a bound, मतलब सबके साथ। He was dressed all in fur, मतलब उनके जो जितने भी रेनडियर थे उन्होंने ऊपर पार्क कर दिया और वो चिमनी में नीचे आ गए। अब यहाँ सेंट निकोलस को डिस्क्राइब किया जा रहा है। He was dressed all in fur, उन्होंने पूरे फर के कपड़े पहने हुए थे। From his head to his foot, तो हेड से लेके फुट तक उन्होंने फर के कपड़े पहने हुए थे। And his clothes were all tarnished with ashes and soot, और उनके जितने भी कपड़े थे उसमें पूरी जो है ना राख लगी हुई थी और पूरा जो सूट लगा हुआ था। क्यों? क्योंकि वो चिमनी से आए थे। And his clothes were all tarnished, tarnished का मतलब होता है डर्टी, पूरे ख़राब किसके हो गए थे? धूल की वजह से और पूरे जो राख की वजह से। A bundle of toys he had flung on his back, और उनके बैक में क्या था? A bundle of toys. And he looked like a peddler just opening his pack, और ऐसा लग रहा था, पेडलर क्या होता है, जैसे जो हॉकर्स होते हैं जो जगह जगह जाके सामान बेचते हैं, तो उन्होंने निकाला उसको और ऐसा लग रहा था वो एक पेडलर हैं जो अपना पैक ओपन करने वाले हैं अब। His eyes, how they twinkled, his dimples, how merry. उनकी आंखें कैसी चमक रही थी और उनके जो डिम्पल्स थे वो कितने हैप्पी थे। His cheeks were like roses, his nose like a cherry. उनके जो चीक थे वो एकदम रोजेस जैसे रेड रेड थे और उनकी नाक जो थी एक चेरी जैसे लाल हो गई थी। His droll little mouth was drawn up like a bow. अब ड्रोल का मतलब होता है फनी लुकिंग, मजाक जैसे दिख, मतलब you know एक बहुत ही क्यूट सा दिखने वाला फनी टाइप का। तो उनका जो फनी लिटिल माउथ था ना, it was drawn up like a bow. तो जिस तरीके से ऐसे बो होता है इस तरीके से उनका जो माउथ था। And the beard on his chin was as white as the snow. और उनके चिन में जो बियर्ड थी, जो उनकी दाढ़ी थी, वो एकदम स्नो की तरह वाइट थी। The stump of a pipe he held tight in his teeth. अब वो जो थे वो सिगार पी रहे थे, तो उनके जो मुंह में एक पाइप था। ये किस तरीके से होता है? इस तरीके से होता है, जिसमें यहाँ पे ऊपर आप जो है टोबैको वगैरह डालते हो। तो इस तरीके से उन्होंने अपने मुंह में एक पाइप रखा हुआ था, held tight in his teeth, उन्होंने अपने दांत में जोर से दबा के रखा था। And the smoke it encircled his head like a wreath. और जो उसमें से जो स्मोक आ रहा था, जो वो उनके एक जो पाइप थे जो वो पी रहे थे, उसमें से स्मोक जो आ रहा था, it encircled his head like a wreath, मतलब वो उनके जो है सर पे उसने एक पूरा जो था सर्कल बना दिया था, around decoration made from leaves. Like a wreath मतलब इस तरीके से जो होता है एक पूरा लीव्स का जो है यूजुअली जो है दरवाजे पे लगाया जाता है, क्रिश्चियंस जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा लगाते हैं, एक रेथ की तरह उनके जो पूरा स्मोक था वो सर के ऊपर आ गया था।
That shook when he he had a broad face and a little round belly. उनका ब्रॉड ऐसे मोटू सा मुंह था और उनका जो पेट था, जो बेली थी, वो बड़ी सी राउंड बेली थी। That shook when he laughed, और ये जो बेली थी जब वो हंसते थे तो ये उनकी बेली जो थी वो भी हिलती थी। Like a bowl full of jelly, और कैसे हिलती थी? जैसे ना एक बोल में जेली है तो जेली कैसे हिलती है, वैसे ही। He was chubby and plump, तो वो बहुत चबी थे और मोटू से थे। A right jolly old elf, अब वो एक एल्फ थे, तो राइट जॉली मतलब एक बहुत अच्छे, बहुत ही हंसी मजाक करने वाले, खुश रहने वाले एल्फ थे। एल्फ क्या होता है? बौने। And I laughed when I saw him in spite of myself. और and I laughed when I saw him, उनको देखते ही मुझे हंसी आ गई। In spite of myself, a wink of his eye and a twist of his head. तो क्या हुआ, मैं उनको जैसे ही देखा मेरे चेहरे पे एक स्माइल आ गई और मैं हंस दिया, और जैसे ही मैं हंसा तो वो टर्न हुए। A wink of his eye and a twist of his head, तो उन्होंने सोचा ये कौन है। Soon gave me to know I had nothing to dread. अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने यहाँ पे ट्विस्ट ऑफ हिज हेड, तो उन्होंने ना एक हेड को ऐसे ट्विस्ट किया और एक विंक किया, आंख मारी, जिससे उसको समझ में आ गया मुझे इनसे डरने की कोई बात नहीं है। नथिंग टू ड्रेड मतलब डरने की कोई बात नहीं है। He spoke not a word but went straight to his work. उन्होंने एक शब्द भी बात नहीं करी और सीधा अपने काम पे लग गए। And find all the stockings then turned with a jerk. तो उन्होंने सारे स्टॉकिंग्स लिए, अपना काम किया और तुरंत एक झटके से, जर्क मतलब एक झटके से टर्न हो गए। And laying his finger aside of his nose, फिर उन्होंने क्या किया, अपनी जो फिंगर थी नोज के एक साइड में रखी। And giving up a nod up the chimney he rose, और एक नॉड किया उन्होंने और एकदम से चिमनी के ऊपर चले गए। He sprang to his sleigh, to his team gave a whistle. फिर वो उठे, अपने स्ले में बैठ गए और अपनी टीम जो सारे रेंडियर्स थे उनके, उनको एक विसल किया। And away they all flew like the down of a thistle, और सब के सब कैसे चले गए, down of a thistle. Thistle मतलब क्या होता है, एक छोटा सा फ्लावर होता है जिसके पॉइंटेड एंड्स होते हैं, उस तरीके से सब फ्लाई करके चले गए। But I heard him exclaim ere he drove out of sight. So जब वो वहाँ से अपनी मेरी नज़रों से दूर होते जा रहे थे, चले जा रहे थे, तब मैंने उन्हें कुछ कहते हुए सुना, happy Christmas to all and to all a good night. क्या कहा उन्होंने? सबको a very merry Christmas and a very good night. So सबसे पहला है क्विक रिकैप। यहाँ पे you have to complete the sentences based on the poem. जो आपने स्टोरी अभी पढ़ी है उसके बेसिस पे आपको ये करना है। The children had hung their stockings by the, बच्चों ने अपनी स्टॉकिंग्स कहाँ पे टांगी थी? By the chimney with care. कहाँ टांगी थी? By the chimney with care. Next is Santa came in a, Santa किस में आए थे? Miniature sleigh. मिनिएचर मतलब होता है वेरी स्मॉल।
Drawn by eight tiny reindeer. Reindeers नहीं होता, रिमेंबर, हाँ, डियर का प्लूरल डियर ही होता है, डियर्स नहीं होता, तो रेनडियर ही लिख के आना। द कर्सर्स फ्लू कहाँ पे? Up to the house top. कहाँ पे उड़ के गए वो? Up to the house top. Santa Claus held a dash between his teeth. दांत के बीच में उन्होंने क्या दबा के रखा था? Stump of a pipe. Stump of a pipe. His belly wobbled like, उनकी जो बेली थी वो कैसे हिल रही थी, कैसे वॉबल कर रही थी? A bowl full of jelly, like a bowl full of jelly. ये हो गए हमारे आंसर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Describe how the inmates of the house had settled down for the night. अब हमें ये बताना है कि घर के जितने भी लोग थे वो रात में कैसे सेटल डाउन हो गए थे, मतलब सोने की तैयारी जब वो कर रहे थे तो क्या किया था उन्होंने। The children were settled cozily in their bed with dreams of sugar plums dancing in their heads. तो जितने भी बच्चे थे वो अपने बेड में एकदम आराम से कंफर्टेबली जो है लेट गए थे और उनके दिमाग में क्या आ रहे थे, शुगर प्लम्स के जो है इमेजेस आ रहे थे जो डांस कर रहे थे, ड्रीम्स आ रहे थे। द नरेटर्स, यहाँ पे भी हम अगेन मॉम लिखेंगे। जो नरेटर की जो मॉम थी, the narrator's mom slept with her kerchief. तो नरेटर की जो मॉम थी उन्होंने एक कपड़ा अपने मुंह में रख लिया था, जैसे यूजुअली होता है जब आप सो रहे हो ताकि लाइट आपको परेशान ना करे। And the narrator with his hat on his face, और जो हमारे नरेटर हैं जो एक छोटा बच्चा है उसने अपनी हैट को अपने फेस पे रख लिया था। Next question is what disturb the sleep of the narrator. Narrator की स्लीप को किसने डिस्टर्ब किया था? So the narrator woke up as he heard a clatter out on the lawn. Narrator की नींद को किसने डिस्टर्ब किया था? जब उन्हें बाहर लॉन में कुछ क्लैटर की आवाज़ आई, मतलब कोई डिस्टर्बेंस की आवाज़ आई। How did the visitors vehicle move from place to place? Visitor का जो व्हीकल था वो एक जगह से दूसरी जगह कैसे मूव कर रहा था? The visitors make vehicle move from place to place on a miniature sleigh carried by eight tiny reindeer. वो एक मिनिएचर स्ले में मूव कर रहा था जिसको एट छोटे छोटे रेनडियर जो थे पुल कर रहे थे। Describe the appearance of the visitor. अब जो विजिटर कौन है यहाँ पे? सेंट निकोलस, मतलब सांता क्लॉज। इनका अपीयरेंस कैसा था वो बताएंगे। The visitor was dressed all in fur and his clothes were dirty in ashes and soot. Visitor जो थे उन्होंने सर से लेके पैर तक फर के कपड़े पहने हुए थे, उनके पूरे कपड़े जो थे वो डर्टी हो चुके थे। क्यों? बिकॉज ऑफ राख, जो ऐश थी और सूट था उसकी वजह से। He had twinkling eyes with dimple cheeks. अब सूट क्या होता है? ये जो आप जब जलाते हो लकड़ी तो जो काला काला आता है ना, जैसे आपने देखा होगा, अगर आप दिया भी अगर जला रहे हो, दिए के ऊपर अगर आप हाथ रखोगे या कुछ रखोगे तो उसमें ब्लैक कलर का कुछ जमा हो जाता है, उसे हम सूट कहते हैं। तो फायर प्लेस में यूजुअली बहुत सारा काला काला सूट होता है, तो इसलिए वो पूरे सूट और एशेस में कवर्ड थे। He had twinkling eyes with dimple cheeks. उनकी आंखें एकदम चमकदार थी और उनके डिम्पल चीक्स थे। He also had a beard as white as snow. उनकी एक बहुत बड़ी सी दाढ़ी थी जो कि एकदम स्नो जितनी वाइट थी। He held a stump of pipe in his teeth. और उन्होंने अपने दांतों के बीच में एक पाइप दबा के रखा था। He had a broad face and a little round belly that shook like a bowl of jelly when he laughed. उनकी एक बड़ी सी बेली थी जो जेली की तरह हिलती थी जब वो हंसा करते थे। He carried a bundle of joy on his on bundle of toy on his back. So bundle of toys जो था वो उन्होंने अपने पीछे कैरी किया हुआ था एक सैक में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, how was the narrator reassured that there was nothing to dread? अब नरेटर को कैसे पता चला कि घबराने की कोई बात नहीं है? A wink of the visitor's eye and a twist of his head reassured the narrator that there was nothing to dread. तो जैसे ही उन्होंने हंस दिया था ना सांता क्लॉस पे उनको देख के, तो क्या हुआ, उन्होंने विंक किया सांता क्लॉस ने और अपने हेड को ट्विस्ट किया, you know, ऐसे किया और विंक किया, तो उससे उनको पता चल गया कि डरने की कोई बात नहीं है। Next is write down two examples of similes from the poem and explain them in your own words. अब दो similes क्या हैं, जैसा है he had a broad face and a little round belly that shook when he laughed like a bowl full of jelly. तो यहाँ पे जो है नरेटर जो है वो क्या कर रहे हैं, सेंट निकोलस की जो बेली है उसको एक बोल ऑफ जेली से कंपेयर कर रहे हैं। Next is away to the window I flew like a flash. अब यहाँ पे वो जो है उसकी स्पीड को कंपेयर कर रहे हैं जिससे वो विंडो की तरफ दौड़ते हुए गए थे, उसको किससे कंपेयर कर रहे हैं, फ्लैश ऑफ लाइट से कंपेयर कर रहे हैं। Why did the visitor lay his finger on the side of his nose? उन्होंने सांता क्लॉस ने अपनी नाक के इधर पे हाथ क्यों रखा था? He laid his finger on the side of the nose to go out of the house through the chimney. उन्होंने यहाँ इसलिए हाथ रखा था क्योंकि चिमनी से अब उन्हें वापस भी जाना था। As he laid his finger aside of his nose and gave a nod, जैसे ही उन्होंने अपनी फिंगर को ना, नाक के बगल में रखा और एक नॉट दिया, he rose up to the chimney, तो मैजिकली वो जो है चिमनी के ऊपर चले गए। अब है from whose perspective has the poem been written, why does it make the poem special. अब ये जो पूरी पोएम है ये किसके पर्सपेक्टिव से, मतलब किसके ओपिनियन से लिखी गई है?
और ये इसको इतना स्पेशल क्यों बनाता है? The poem has been written from the perspective of a child who sees Santa Claus on Christmas Eve. So ये पूरी पोएम है ये एक चाइल्ड के नज़रिए से लिखी गई है जो कि सांता क्लॉज को क्रिसमस ईव पे देखता है। It makes the poem special as children are innocent and have great imaginative skills, which makes the poem extremely interesting. अब ये जो है ये इसलिए इम्पोर्टेंट है और ये इस पोएम को इसलिए स्पेशल बनाता है क्योंकि बच्चे बहुत इनोसेंट होते हैं और उनकी इमेजिनेटिव, उनके जो ख्याली पुलाव जो पकाते हैं वो बड़े अच्छे पकाते हैं, मतलब उनकी इमेजिनेटिव स्किल्स बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, जिसकी वजह से ये पोएम बहुत इंटरेस्टिंग हो गई है। Next is what are the feelings you could associate with Santa Claus and Christmas. Christmas और सांता क्लॉज के साथ आपकी कौन सी फीलिंग को आप एसोसिएट कर सकते हो? So Santa Claus and Christmas evokes, evokes मतलब बताना, निकालना, the feelings of hope, love, happiness and fun. It makes the festival special for everyone. अब है words related to Christmas, vocabulary section में आते हैं। तो यहाँ पे करना क्या है आपको, यहाँ पे आपको सारे जम्बल्ड वर्ड्स दिए हुए हैं और यहाँ क्लू दिया हुआ है। तो जैसे आप बोल रहे हो a large bird traditionally eaten on Christmas, एक बड़ी सी बर्ड जिसको क्रिसमस पे खाया जाता है, that is what it is a turkey. क्या है वो? एक टर्की। आंसर क्या हो जाएगा? Turkey. Next is a glittering material use as decoration. Decoration में जो यूज होता है उसको बोलते हैं टिंसल। क्या बोलते हैं? Tinsel. Santa Claus uses this to enter the house. Santa Claus कहाँ से एंटर करते हैं? चिमनी। उसके बाद है the day after Christmas. Christmas के नेक्स्ट डे को क्या कहते हैं? Boxing Day. The name of one of Santa's reindeer. Santa के रेंडियर का नाम क्या था? एक रेंडियर का नाम था Blitzen. The occasion of Christ birth. Christ के बर्थ को क्या बोलते हैं? नेटिविटी। क्या बोलते हैं? नेटिविटी। ये इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट ग्रामर पार्ट में। स्ट्रॉन्ग और weak verbs. Verbs are divided into strong and weak verbs according to the way they form their past tense और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म। तो किस तरीके से जो वर्क है, जैसे आपने मैंने लिखा go went gone, go went gone, या मैंने लिखा कॉल कॉल्ड कॉल्ड। अब आप देखो पहले वाले में पूरा सब कुछ चेंज हो गया, दूसरे में सेकंड और थर्ड फॉर्म जो है वो सेम है, राइट। तो वीक वर्ब्स या जो रेगुलर वर्ब्स जिसे आप कहते हैं वो क्या होता है, उनका पास्ट टेंस में सिर्फ आप ई डी डी या टी लगा देते हो और दोनों सेम होते हैं, like call called called, walk walked walked, decorate decorated decorated. लेकिन स्ट्रॉन्ग वर्ब्स या जिनको आप इरेगुलर वर्ब्स कहते हो उसमें क्या होता है, पास्ट टेंस या पास्ट पार्टिसिपल में वो अपना जो है किसी ना किसी तरीके से फॉर्म चेंज कर लेते हैं, जैसे कि go went gone, give gave given, rise rose risen. तो जो फॉर्म चेंज कर लेते हैं उन्हें हम स्ट्रॉन्ग वर्ब्स कहते हैं, जो नहीं करते उन्हें हम वीक वर्ब कहते हैं।
तो अब आपको ये टेबल जो है कंप्लीट करना है। Let's see, grow, grew, grown, ये कौन सा वर्ब है? ये है इरेगुलर। हैंग, हंग, हंग, ये रेगुलर है। अराइज, अरोज, अराइजन, ये इरेगुलर है। स्प्रिंग, स्प्रैंग, स्प्रंग, ये भी इरेगुलर है। नो, न्यू, नोन, ये भी इरेगुलर है। और ये भी इरेगुलर है हंग वाला, क्यों? क्योंकि मतलब यहाँ पे भी आप एक उसका फॉर्म चेंज कर रहे हो, ई डी, डी या टी नहीं लगाया आपने, ये भी इरेगुलर है। Draw, drew, drawn, shake, shook, shaken and know, knew, known, ये सारे इरेगुलर वर्ब्स हैं। अब आते हैं complete the sentences using the dotted form of verbs from the previous exercises. तो प्रीवियस एक्सरसाइज में ये जो जितने हमने वर्ड्स लिए हैं इनसे हमें वर्ड चूज करके यहाँ लिखना है। I will show you the answers. The fireman sprang into action, मतलब एक्शन सीन में जहाँ भी आग लगी थी वहाँ वो एकदम छलांग मारते हुए गए, मतलब एकदम से चले गए। After they were informed of an accident in the locality, जैसे उन्हें पता चला उनके आसपास हुआ है तो सब लोग एक्शन, मतलब सब लोग जो है फटाफट तैयार हो गए निकलने के लिए। I have known her since childhood. We have always been the best of friends. मैं उसे बचपन से जानती हूँ, हम हमेशा से बहुत अच्छे दोस्त रहे हैं। The money had to be drawn from the ATM as he ran out of cash. ATM machine से पूरा कैश निकालना था, मतलब निकालना पड़ा। ड्रॉन मतलब होता है निकालना, क्योंकि उसके पास कैश खत्म हो गया था। The little boy shook piggy bank to check if the, he had any coins in it. Little boy ने shook किया, शेक मतलब he shook his piggy bank, क्यों? ये देखने के लिए कि क्या उसके पास किसी भी तरीके के कोई कॉइन्स थे या नहीं थे। Aunt Polly hung the picture on the wall. Aunt Polly ने वॉल पे पिक्चर टांग दी। ओके, अब हम डिक्शनरी पार्ट में आ जाते हैं। सो, यहाँ पे आपको क्या पता है, एक जो वर्ड है वो नाउन की तरह भी एक्ट कर सकता है, एडजेक्टिव भी बन सकता है, वर्ब भी बन सकता है। तो जैसे आप यहाँ पे देखो, Rahul looked at the chocolate longingly, उसने देखा तो यहाँ वो वर्ब की तरह एक्ट कर रहा है। Sonia gave her friend Ritesh a hurt look, यहाँ वो नाउन की तरह, क्योंकि उसने कुछ दिया तो वो नाउन की तरह एक्ट कर रहा है। तो आपको यहाँ पे ये बताना है, here are some words from the poem, use a dictionary to find out what parts of speech they can be used as. जैसे हर वर्ड हर तरीके से यूज नहीं हो सकता, तो जो आपका हेड्स है वो नाउन की तरह यूज हो सकता है, वर्ब और एडजेक्टिव तीनों तरीके से। मैटर सिर्फ नाउन और वर्ब, लीव्स भी नाउन और वर्ब, टॉप जो है वो नाउन और वर्ब, लेकिन माउंट जो है वो नाउन वर्ब, सॉरी टॉप जो है वो एडजेक्टिव की तरह भी यूज हो सकता है, माउंट सिर्फ नाउन और वर्ब की तरह यूज हो सकता है। Okay, and here we are done with this chapter. Thank you so much for watching the video. I hope आपको कोई डाउट नहीं होगा। अगर डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो। Magnet Brains की ये वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम, जहाँ पे आपको सारे वीडियोस बहुत ही ऑर्गेनाइज वे में मिल जाएंगे। All you have to do is you have to select the class, class के अकॉर्डिंग आपको जो है सारा सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, then you have to select the topic, जो भी चैप्टर आपको पढ़ना है, और इस तरीके से आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा।
And another good news which is Magnet Brains ने अब अपना हिंदी चैनल लॉन्च किया है, जहां पे हिंदी मीडियम के सारे स्टूडेंट्स अब जो हैं जाके अपना कोर्स बहुत अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं। अब उन्हें कंटेंट के लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। All you have to go do is Magnet Brains Hindi में जाना है, सब्सक्राइब करना है and that is it. Thank you so much once again. मिलते हैं बहुत जल्दी ट्वेंटी Chapter के साथ, जो कि है एक बहुत इंटरेस्टिंग सा प्ले। Take care, bye.